शहर के कोलगवा थाना क्षेत्र में एक सूने घर में घुसे चोरों ने नकदी, जेवरात और कपड़ों समेत 15 लाख रुपए का माल पार कर दिया। पुलिस ने मौका मुआयना कर घटना की जांच शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार कोलगवा थाना क्षेत्र अंतर्गत गहिरा नाला कॉलेज के सामने स्थित अरविंद नगर कॉलोनी में राजेंद्र सिंह के घर में घुसकर चोरों ने नकदी, जेवरात और कपड़ों समेत 15 लाख का माल चोरी कर लिया। महेंद्र सिंह सीमेंट कंपनी में सुपरवाइजर हैं, जबकि उनकी पत्नी अरुणा सिंह शिक्षिका हैं। वे परिवार सहित कहीं बरसी में शामिल होने अपने ससुराल बठिया रामपुर गए हुए थे, लिहाजा घर पर ताला बंद था। सोमवार को जब महेंद्र सिंह के ससुर श्याम सुंदर सिंह उधर से निकले तो उन्हें घर के दरवाजे खुले नजर आए, जिसके बाद वे अंदर चले गए, लेकिन वहां का नज़ारा देखकर उनके होश उड़ गए। दरवाजे टूटे पड़े थे, अलमारियों के लॉक भी चटके हुए थे और खुली पड़ी थी। सारा सामान अस्त व्यस्त था। उन्होंने इसकी सूचना पुलिस और अपने दामाद को दी। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर पंचनामा बनाया और जांच शुरू कर दी। बता दें कि चोरों ने घर के 5 दरवाजों और 3 अलमारियों के लॉक तोड़ दिए और घर में रखे 2.5 लाख रुपए नकद और लगभग 6.5 लाख के सोने चांदी के जेवरात चोरी कर लिए। इतना ही नहीं, चोरी कीमत साड़ियां, शेरवानी, अन्य कपड़े और घरेलू जरूरत का तमाम सामान भी उठा ले गए। नकदी और जेवरात चोरी गए सामान की कीमत लगभग 15 लाख रुपए आंकी जा रही है। शुरुआती जांच में पुलिस को पता चला कि रात के वक्त घर के पास 2 गाड़ियां खड़ी देखी गई थीं। आशंका जताई जा रही है कि चोर उन्हीं वाहनों में सामान लोड कर ले गए। पुलिस आसपास के सीसीटीवी फुटेज में भी खंगाल रही है। महेंद्र के बेटे ध्रुव की पिछले दिनों शादी हुई थी, लिहाजा बहू के जेवर और कपड़े भी घर पर रखे थे। चोर बहू की साड़ियां और बेटे की शेरवानी भी उठा ले गए।
यहाँ घूमते हुए आए तो पूरे घर का ताला टूटा हुआ मिला। इसके बाद जब देखा गया तो पूरी मतलब ज्वेलरी है पूरी चली गई, नगद जो 2.5-3 लाख रुपए नगद चला गया और जो बहू के मतलब कपड़े थे, धोतियाँ थी और मेरी मैडम मिसेज की धोतियाँ, साड़ी सब भी चले गए। कम से कम लगभग हमारी चोरी सर 15 से 16 लाख के आसपास।